हाय मैं यूट्यूब फैमिली, आप लोग कैसे हो? I hope आप सब अच्छे हैं। मैं भी यहीं पे अच्छी हूँ। देखिए आज मैंने थ्री इन वन आपका स्नैक्स निकाल रही हूँ दीपावली के लिए स्पेशली मैं। ये देखिए एक आटा से आपने तीन नमकीन बना सकते हैं, तो इसीलिए चलिए किचन में कैसे बनाएंगे तो मैं आपको दिखा देती हूँ। देखिए इसके लिए मैंने भूंजा हुआ चना एक कप को एक कप लेके मैंने उसको पाउडर बना दिया है। देखिए एक कप मैंने भूंजा हुआ चना लिया है और दो कप मैंने चावल का आटा लिया है। उसको है ना थोड़ा गर्म कर रही हूँ क्योंकि अभी बारिश का मौसम है, इसलिए सब ठंडा रहता है, इसलिए थोड़ा गर्म कर दिया तो है ना अच्छा रहता है, टेस्टी हो जाता है। इसलिए इस सबको मैंने अच्छी तरह थोड़ा कच्चा स्मेल जाने तक इसको थोड़ा मैंने फ्राई कर देती हूँ। अभी देखिए इसमें थोड़ा हींग डाल के इसको थोड़ा फ्राई कर रही हूँ। अभी देखिए दो टमाटर लिया है मैंने, इसको बॉईल करके इसको मैंने पीस लिया है। अभी वही टमाटर का जूस है ये, ये जूस का अंदर मैंने अभी दो ग्लास गर्म किया हुआ आटा अभी इसमें डालती हूँ। अभी देखिए एक स्पून मैंने बटर भी डाला है और थोड़ा एक स्पून मैंने जीरा भी डाल दिया है और टेस्ट का अनुसार मैंने नमक भी डाल दिया है। अभी देखिए मैंने दो ग्लास मैंने छोटा ग्लास में दो ग्लास मैंने आटा अभी गर्म किया ना, वही इसका अंदर डाल के वही मैंने बॉईल किया हुआ टमाटर को पीस के उसका जूस निकाला था, वही जूस से मैंने ये आटा गूंद रही हूँ। आप रोटी के लिए कैसे आटा गूंदते सेम एज it is गूंद लीजिए, लेकिन ज़्यादा आपने गीला भी मत गूंदिए, गीला गूंद लिए तो तेल को ज़्यादा खींच लेता है और ज़्यादा आपने टाइट कर दिया तो चकली चकली का मोल्ड से नीचे नहीं गिर, इसलिए रोटी का आटा जैसा आप बेल लीजिए। अभी देखिए अब चकली का मोल्ड ले लीजिए, मोल्ड का अंदर थोड़ा तेल लगा लीजिए, चिपकेगा नहीं। और उसके बाद आपने गूंद के रखा था आटा इसका अंदर डाल के देखिए ऐसा पेपर डाल के पेपर का ऊपर आपने ऐसा प्रेस कर दीजिए। डायरेक्ट तेल में मत कीजिए, डायरेक्ट तेल में कर दिए तो कभी-कभी छींटा हाथ में भी लग जाता है, इसीलिए देखिए ऐसा आप बना के रख दीजिए। और ये कढ़ाई गैस के ऊपर रख दीजिए, उसमें तेल डाल दीजिए। तेल गर्म होने के बाद आपने ये बना के रखा था वो वन बाय वन उसका अंदर आपने डाल दीजिए। तेल हमेशा आप डालने के वक्त अच्छी तरह गर्म होना चाहिए। डालने के बाद आपने मध्यम आग में रख के उसको फ्राई कर दीजिए, बहुत अच्छा टेस्टी रहता है। एक्चुअली मैंने टमाटर जूस डाल के हमेशा नहीं बनाती हूँ, लेकिन इस बार मैंने सोचा एक नया ट्राई करके देखेंगे, तो मैंने बना के देख लिया तो बहुत टेस्टी था, घर में भी सबको पसंद आ गए। तो मैंने सोचा मेरा यूट्यूब फैमिली को भी दिखा देती हूँ बोल के। और देखिए डाल दिया है, इसको थोड़ा पलट दीजिए। उसके बाद ब्राउन कलर होने के बाद इसको निकाल दीजिए। देखिए हमारा चकली कितना ईजी है ना, नया वैरायटी है, रेडी टू ईट। अभी दिवाली का टाइम है, दुकान में जाके बेकरी से सब लेते हैं, बहुत महंगा भी रहता है और कम भी रहता है, मिलावट भी रहता है। तो उससे भी बेहतर है कम पैसे में आप घर पे बना सकते हैं, घर में सब लोग खुशी से पेट भर के खा लेगा। तो ये आपका चकली का कैसे बनाने का मैंने बता दिया है। अभी देखिए मैंने सेव बनाने का कैसे, ये डिफरेंट टाइप का सेव है, सेम वही आटा मैंने ले लिया है। देखिए उसमें थोड़ा बटर भी डाल दिया, टेस्ट के हिसाब से नमक भी डाल दिया है मैंने।
अभी देखिए, इसमें मैंने थोड़ा जीरा भी डालती हूँ। जीरा को अच्छी तरह आपने प्रेस करके डाल दीजिए, क्योंकि अभी थोड़ा मौसम बारिश का है ना, इसलिए थोड़ा चिपक चिपक के रहता है, इसलिए अच्छी तरह उसको हाथ में प्रेस करके डाल दीजिए। और इसमें टेस्ट के हिसाब से आप देखिए मिर्चा पाउडर भी डाल दीजिए। मैंने कश्मीरी चिल्ली पाउडर डाल दिया, थोड़ा रंग भी आ जाता है, टेस्ट भी रहता है, इसीलिए आपका तीखा के हिसाब से आप डाल दीजिए। अभी इसको आप अच्छी तरह मिक्स कर दीजिए। मिक्स करके आटा को पानी डाल के आप गूंद लीजिए। सेम एज it is ये भी आप रोटी के लिए कैसे गूंदते हैं ऐसे गूंद लीजिए। ज़्यादा टाइट भी नहीं होना चाहिए, ज़्यादा गीला भी नहीं होना चाहिए। अभी इसको अच्छी तरह आपने गूंद लीजिए। देखिए, अभी मैंने गरम किया हुआ तेल को दो स्पून मैंने डाल दिया, तब क्या अच्छी तरह क्रिस्पी हो जाता है, इसीलिए। अभी तेल डालने के बाद फिर इसको अच्छी तरह आप गूंद लीजिए। गूंदने के बाद सेम वही चकली का मोल्ड ले लीजिए, लेकिन देखिए उसका ये रहता है, ये थोड़ा अलग रहता है, ऐसा वाला ले लीजिए। लेके उसका अंदर आपने आटा को डाल दीजिए भर के, भर के मीन्स फुल नहीं, थ्री फोर्थ डाल दीजिए। थ्री फोर्थ डाल के आप देखिए ऐसा प्रेस कर दीजिए। एक कढ़ाई का ऊपर तेल रख दीजिए, तेल वहीं पर गर्म होते रहेगा, तब तक के लिए आप पेपर में प्रेस करके ऐसे डाल लीजिए। अभी तेल गर्म हो गए तो इसको एक एक निकाल के डाल दीजिए। डालने के वक्त तेल अच्छी तरह गर्म रहना चाहिए। डालने के बाद है ना थोड़ा मीडियम फ्लेम में रख दीजिए, नहीं तो ऊपर का अच्छी तरह जल जाएगा, अंदर थोड़ा कच्चा रहता है, इसलिए अच्छी तरह बेक होना चाहिए, क्रिस्पी होना चाहिए, मीन्स मीडियम फ्लेम में रख दीजिए। देखिए थोड़ा आप ऐसा बस मैंने तेल कम डाला है, इसीलिए मैंने एक एक ही डाल दिया। अब ज़्यादा तेल डाल दिए तो दो तीन डाल के एक ही बार आपने इसको फ्राई कर सकते हैं, बहुत टेस्टी यम्मी रहता है। तो इस बार दिवाली में आप बना के देख लीजिए। सेम आटा है, ये कि आटा आपको दो तीन वैरायटी बना सकते हैं। बहुत इजी भी है और बेकरी में जाके लेने का कोई ज़रूरत नहीं। आपका आधा घंटे का अंदर पूरा का पूरा आप बना के घर में सब लोग खा लेगा खुशी से। बहुत टेस्टी और हाइजेनिक और एकदम हाइजेनिक रहेगा। देखिए रेडी टू ईट हो गया। अभी मैंने आपको दूसरा वैरायटी दिखा देती हूँ। सेम आटा है, लेकिन वहीं पे थोड़ा थोड़ा हम मसाला डालते हैं, वही थोड़ा चेंज रहता है। देखिए ऐसा मैंने सेम इसको भी वही ऐसे ही मैंने आटा गूंद लिया है। इसमें मैंने जीरा नहीं डाला है, देख लीजिए। इसको ऐसा लंबा लंबा कर दीजिए और उसके बाद इसको रिंग कर दीजिए। देखिए हमारा रिंग रेडी हो गया है। इसको दो तीन तरीके से बनाते हैं। एक तो नारियल को पीस के उसका दूध निकाल के ये आटा नारियल का दूध से मिक्स कर देते हैं, और कोई कोई मूंगफली को पीस के, मूंगफली हरा मिर्चा भी पीस के वो भी इसका अंदर डाल के उसका जूस निकाल के इसका अंदर डाल के वही जूस से इसको आटा गूंद लेते हैं। सब अच्छा टेस्ट रहता है। लेकिन आज मैंने सिंपल बना रही हूँ। सेम आटा में मैंने बटर डाल दिया है, थोड़ा मिर्चा पाउडर, जीरा पाउडर डाल के इसको ये नमक डाल के इसको गूंद लिया। उसके बाद इसे लंबा लंबा करके इसको रिंग बना दिया। देखिए बहुत टेस्टी यम्मी रहता है, क्रिस्पी भी रहता है। सेम एज इट इज़ इसको अच्छी तरह तेल गर्म होने के बाद डाल दीजिए, उसके बाद सिम में रख दीजिए, इसको ब्राउन कलर होने के बाद इसको निकाल लीजिए, रेडी टू ईट। बहुत टेस्टी यम्मी रहता है। इस बार दिवाली में आप एक बार ज़रूर ट्राई करके देख लीजिए। यही दुकान में जाके लेते हैं, डबल प्राइस हो जाएगा। दिवाली में ज़्यादा भीड़ भी रहता है और इतना हाइजेनिक भी रहता है। बाहर बारिश का टाइम है तो आप घर पे बना दीजिए, बहुत टेस्टी यम्मी रहेगा। घर में सब लोग पसंद भी करेगा और हाइजेनिक भी रहेगा। ऐसा बना के देखिए, अच्छा लगता है तो मेरे ब्लॉग को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you. Next blog में मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय।